Knock knock, who's there? CA exams. So yes, CA exams are now knocking on the door. अब वो समय आ गया है भाई साहब कि भाई पाँच छह सात घंटे से पढ़ के कोई फायदा नहीं होगा, कम से कम रोज आपको बारह से चौदह घंटे की इफेक्टिव स्टडी निकालनी पड़ेगी। एंड सर आप भी क्या इतना पढ़ लेते थे? आंसर इज यस, मैं इतना पढ़ लेता था। कैसे पढ़ता था, कैसे ये चीजें पॉसिबल हो पाती थी, पूरी की पूरी डिटेल में सारी बात मैं आपके साथ इस वीडियो में करने वाला हूं। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बिकॉज सारी बातें आपको पता चल जाएगी कैसे आप पैशनेटली एकदम फुल एनर्जी के साथ सुबह से लेकर रात तक प्रेम पूर्वक तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं। वीडियो पे अपनी अटेंडेंस जरूर लगा दीजिएगा, वीडियो को लाइक करके, ताकि बाकी सीए स्टूडेंट्स तक भी पहुंच सके। And yes, do subscribe the channel for more such videos. अब आ जाओ सर, क्या करना है? सबसे पहले तो भाई साहब एक बात समझ लो, अगर आपको बारह से चौदह घंटे पढ़ने हैं, if you want to study for twelve to fourteen hours, it's very important to develop a routine. आप ऐसा नहीं हो सकता कि किसी दिन अचानक उठ गए और बोलोगे यार आज तेरा भाई बारह से चौदह घंटे की स्टडी निकालेगा, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। रूटीन का मतलब है आपने टाइम से सोना है, टाइम से उठना है, हर चीज टाइम से होनी चाहिए। ये गया टाइम कि भाई ऐसे कुछ भी जब मन किया कर लिया, नहीं, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो मैं आपको बताता हूं मैं क्या करता था। रात को सोने से पहले मेरे पास नेक्स्ट डे का प्लान रेडी होता था, तभी ना मीठी नींद भी आती थी, तभी कहीं ना कहीं एक मीठी नींद भी आती थी कि यार हाँ सुबह मुझे टाइम से उठना है और ये सारे टारगेट्स अचीव करने हैं। तो मैं रात को सो जाया करता था लगभग साढ़े ग्यारह बारह बजे तक, ठीक है। एंड रोज मेरी ये कोशिश होती थी कि मुझे कम से कम साढ़े छह से सात, साढ़े छह से सात घंटे की नींद लेनी ही लेनी है। तो मैं सुबह लगभग साढ़े छह सात बजे उठ जाता था और फिर जब मैं उठ जाता था तो उसके बाद कोशिश रहती थी पहले आधे घंटे में ही फोन तो बिल्कुल भी ना चलाऊं, बिकॉज एनर्जी वहीं की वहीं सारी बैंड बच जाएगी। पहले आधे घंटे में ही चुपचाप फ्रेश हो जाओ, हल्के फुल्के फ्रूट्स वगैरह खा लो और पढ़ने बैठ जाओ। सर क्या हमको कुछ और नहीं करना, एक्सरसाइज नहीं करनी, ये नहीं करना, वो नहीं करना, फलाना नहीं करना, ढिमकाना नहीं करना? देखो मैं नहीं करता था, मैं अपना रूटीन इसमें बता रहा हूँ। मुझे ऐसा लगता है सुबह का जो टाइम होता है वो आपका बेस्ट टाइम होता है, you have the best energy, best focus, तो वो सीधा सीधा ना पढ़ाई पे ही जाना चाहिए। तो जो भी आपके हल्के फुल्के काम है, फ्रेश होना है, जो भी फ्रूट्स वगैरह खाने, पानी वगैरह पीना, अगर आपको कॉफी पीने की आदत है तो सुबह कॉफी पी लो, चाय पीने की आदत है तो चाय पी लो, जो आपको ठीक लगता है बस वो लो और पढ़ाई पे बैठ जाओ। अब आपने क्या करना है सर, सबसे पहले अपना फर्स्ट स्टडी सेशन निकालना है। मैं यही करता था, अपना पहला स्टडी सेशन निकाल लेता था दो से ढाई घंटे का, लगभग साढ़े नौ दस बजे मैं वापस उठ जाता था। फिर सर मैं क्या करता था, फिर मैं नहाने चले जाता था। सर आप सुबह सुबह नहीं नहाते थे? मैंने कहा नहीं, सुबह सुबह तो मैं वैसे ही फ्रेश फील कर रहा होता था, तो नहाने की जरूरत ही क्या है। जब मैं साढ़े नौ दस बजे नहाता था तो मुझे ऐस-, ऐसा लगता था मैं वापस एकदम फ्रेशनेस के साथ आ गया हूं। मेरी मम्मी एक डायलॉग बोलते हैं, जैसे ही एक इंसान नहाता है ना उसको एक नई जिंदगी मिल जाती है। तो मुझे ऐसे ही लगता था मुझे एक नई जिंदगी मिल गई, I got a new life and I was again back with the energy. उस टाइम पे मैं थोड़ा बहुत ब्रेकफास्ट वगैरह कर लेता था। अगेन मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ब्रेकफास्ट को जितना हो सके लाइट रखो, जितना हो सके लाइट रखो। कई लोग बोलते हैं ब्रेकफास्ट बड़ा हैवी करना चाहिए, कुछ हैवी नहीं करना तुमको आज की इस जिंदगी में, ठीक है। ये जब तक तुम्हारा स्टडी का टाइम चल रहा है, nothing heavy needs to be done. हल्का फुल्का अगर आपको चाहिए पराठे खाने तो भाई एक पराठा खाओ और चुपचाप उठ जाओ, ठीक है। सैंडविच खाना तो एक से दो सैंडविच खाओ और उठ जाओ, ज्यादा हैवी ब्रेकफास्ट करने की नीड नहीं है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। जैसे ही अब मैंने ब्रेकफास्ट कर लिया, अब मेरी कोशिश रहेगी मैं अगला स्टडी सेशन निकालूं और अगली स्टडी सेशन में मोटिवेशन ये रहेगी कि भाई पहला स्टडी सेशन हो चुका है, मेरी मॉर्निंग एकदम बढ़िया हो चुकी है, प्यारी वाली मॉर्निंग हो चुकी है। अब मेरा स्टडी सेशन जाएगा लंच तक, यानी अब मैं क्या करूंगा, जैसे ही मैंने दस साढ़े दस बजे उठा, मैंने नहा लिया, थोड़ा ब्रेकफास्ट वगैरह कर लिया, मैं ग्यारह बजे अपने स्टडी सेशन के लिए बैठ जाऊंगा। अब मेरी टारगेट रहेगा ग्यारह से एक या ग्यारह से दो तक मैं पढ़ाई खींच लूं, डिपेंडिंग ऑन मेरा लंच का टाइम क्या है। कभी कभार लंच एक बजे मिलता है तो एक बजे तक खींच लेता था, डेढ़ बजे मिलता है तो डेढ़ बजे तक, डिपेंडिंग ऑन क्या लंच का टाइम है तब तक मैं स्टडी सेशन खींच लेता हूं। अब सर कई बार बच्चों को कंप्लेंट आती है, हम ना दो घंटे ढाई घंटे कंसंट्रेट नहीं कर पाते, तो आप कैसे करते थे? सबसे पहले जो है जो मोबाइल फोन है ना, इस, इससे आपको सुबह सुबह जुदा होना पड़ेगा, इससे आपको सुबह सुबह ब्रेकअप करना पड़ेगा। कुछ भी हो जाए, कई बार कुछ बच्चे बोलते हैं सर हम अपने पेरेंट्स से दूर रहते हैं, तो कोई बात नहीं, आप उनको सुबह कॉल करके बोल दो कि मेरे पास ये फोन जो है पूरा दिन नहीं रहेगा, ठीक है। या फिर आप उनको ये भी बोल सकते हो कि हम जो बात करेंगे वो शाम को कर लेंगे, ठीक है। तो अगर आप उनके साथ ये एक्सपेक्टेशंस डेवलप करके चलोगे, उनको ये बातें बता के चलोगे, वो भी ये बात समझ जाएंगे। क्या ये बात समझ आती है? हाँ। तो मैं अपने मोबाइल फोन को क्या करता था, साइड वाली जो रूम है उसकी अलमारी में जाके बंद कर देता था, क्योंकि मैंने बचपन से एक चीज सीखी है, out of sight out of mind. जो चीज सामने नहीं है वो फिर आपके दिमाग में भी नहीं आती, फिर वो डिस्ट्रैक्शन तो दूर की बात है। अब जब सपोज मान लो मेरे को जो दो घंटे का स्टडी सेशन है उसमें थर्टी क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है सर। अब ये थर्टी क्वेश्चंस को मैं तीन से डिवाइड कर लेता था, तो मुझे ऐसा लगता था मुझे थर्टी नहीं, मुझे सिर्फ टेन टेन क्वेश्चंस करने हैं। टेन टेन क्वेश्चंस तीन बार करने हैं, और जैसे ही मैं टेन क्वेश्चंस करता था ना, मैं अपने आप को एक ब्रेक देता था, लगभग पांच मिनट का एक मैं ब्रेक लेता था, पांच से दस मिनट। अब उसमें क्या करना है, कुछ नहीं करना, या तो हेड डाउन करके बैठ जाओ, एनर्जी को प्रिजर्व करो, वापस you get back with the energy, ठीक है। या आप थोड़ा वॉक वगैरह कर लो, बालकनी में चले जाओ। These are the basic simple things that you can do. तो उससे आपका माइंड जो है रिफ्रेश रहता है and you are able to productively work towards your goals. क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। फिर जैसे ही लंच का टाइम आता था तो मजा आ जाता था, क्योंकि जैसे ही मैं लंच करने जाता था तो मैं देख लेता था तारक मेहता का उल्टा चश्मा, ठीक है। तारक मेहता या कोई और सीरियल वगैरह आता है, कई बार उस पर मैं सारा भाई सारा भाई भी देखता था। तो ये जो सीरियल होते हैं, सपोज आधा घंटा मैं लंच कर रहा हूँ, थोड़ा मैंने ये देख लिया तो माइंड माइंड फ्रेश हो जाता है, मूड बड़ा लाइट हो जाता है ऐसे कॉमेडी सीरियल्स देख के, and you feel good about you, ठीक है सर। अब लंच करने के बाद मैं सीधा वापस पढ़ाई में नहीं बैठता था, फिर I use to take a walk. Walk कम से कम दस से पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस minute I use to walk. And उसके बाद मेरी कोशिश रहती थी कि मैं लगभग half an hour forty minutes का नैप भी ले लूं। सर दो से पांच के बीच में हमारे एग्जाम्स हैं, उस टाइम पे हम नैप लेंगे तो हमको आदत पड़ जाएगी सोने की। बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो। अब यहां पे मैं वही क्वेश्चन आपको देने की कोशिश कर रहा हूं। मैंने ये जो चीज थी दो से पांच में ना सोने की, ये मैंने लास्ट टेन डेज में इंप्लीमेंट कर ली थी और वो मेरे से इंप्लीमेंट हो भी गई थी, क्योंकि उस टाइम में बढ़िया प्रैक्टिस वैक्टिस कर लेता था तो मुझे दिक्कत नहीं होती थी। तो अभी आपको अगर लगता है कि अगर आप दो से पांच के बीच में थोड़ा सा भी सोगे तो आपको गंदी आदत लग जाएगी, तो मत करना भाई, मैं तो करता था और टुवर्ड्स द एंड मैंने इस आदत को सुधार लिया था। तो मेरे को काफी कंफर्टिंग लगता था, बिकॉज वो जो नैप के बाद आप उठते हो तो एक और नई जिंदगी मिल जाती है और एक और बढ़िया वाला मजा आ जाता है। सर मजा आ गया।
अब सर इसके बाद क्या है? मैंने कहा कुछ नहीं है। जैसे ही मैं नैप के बाद उठा तो लगभग मान लो तीन चार बज रहे होते थे, तीन चार बज रहे होते थे तो एक और स्टडी सेशन निकालेंगे दो ढाई घंटे का। फिर शाम के छः साढ़े छः बजे फिर मैं ब्रेक ले लेता था, तो शाम की चाय मम्मी बना के दे देती थी, मजा आ जाता था। उसके बाद मैं थोड़ा टहलने चला जाता था, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है जब आप टहलने जाते हो, छोटे छोटे बच्चों को देखते हो, वो साइकिल चला रहे हैं, कोई किसी के पीछे भाग रहा है, ऐसे चल रहा है, ठीक है, आंटियाँ गप, गप, गप्पे मार रही है, ठीक है, जो भी चलता रहता है उनका, प्लस कुकर की सीटी बजने की आवाज़ आ रही है, तो it feels really good feel आती है कि भाई हाँ मज़ेदार चल रहा है माहौल, ठीक है। उसके बाद वो हींग और तड़के की खुशबू आती है तो अलग ही फील आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें आपने करनी है, चिड़ियों की चहचहाहट सुनो, मजा आएगा। एंड फिर उस ब्रेक के बाद मैं वापस आता था, वापस अपना पढ़ने बैठ जाते थे। अब अब अब, अब नेक्स्ट टारगेट क्या है सर? डिनर तक का टारगेट है। देखो आपके जिंदगी में कुछ करने को तो है नहीं, बेस्ट पार्ट इज आपकी लाइफ में कुछ और करने को है नहीं, सिर्फ पढ़ाई, खाना, रिलैक्स करना, दैट्स इट। एंड कहीं ना कहीं बच्चे सोच रहे होंगे सर आप एक्सरसाइज वगैरह नहीं कर रहे थे, तो अगर ध्यान से सुनो, मैंने लंच के बाद वॉक की थी। इवन शाम को भी मैं कोशिश करता था दस पंद्रह मिनट बेसिक स्ट्रेचिंग और एक्सरसाइज कर लूँ, तो जो मैं चाय वाला ब्रेक होता था उसी में थोड़ी बेसिक एक्सरसाइज और स्ट्रेचिंग वगैरह करके वॉक वगैरह करके आ जाता। You can also stretch it for forty forty five minutes, कोई दिक्कत नहीं है, अपने लिए टाइम निकालने में कोई इशू नहीं है, as long as you are staying focused on your studies. फिर वापस आके अपना एक और स्टडी सेशन निकालो दो ढाई घंटे का, फिर उसका डिनर कर लिया। डिनर करने के बाद मैं अपने पेरेंट्स के साथ थोड़ा बैठ जाता था, थोड़ा बातें बातें कर लेते थे, गप्पे मार लेते थे। फिर मैं कार्ड्स वगैरह खेलता था अपने पेरेंट्स के साथ, पापा, मेरी बहन और मैं, हम कार्ड्स खेलते थे, उसमें वो मुझे हराते थे, उनको बड़ा मज़ा आता था, मुझे भी बड़ा मज़ा आता था, क्योंकि दिन में एक ऐसा टाइम मिल जाता था जिसमें मैं कुछ खेल रहा हूँ, जिसमें कुछ मस्ती वाली चीज़ कर रहा हूँ, and again mind fresh feel करता था। फिर जब वो चीज़ हो जाती थी, then sir what I use to do, उसके बाद कुछ नहीं यार, जो थोड़े बहुत चीज़ें पेंडिंग बची है उनको कंप्लीट करो और वापस नेक्स्ट डे का प्लान बना के सो जाओ। तो ऐसा कुछ आपने हाई फाई नहीं करना है, मैं सच्ची बताऊँ ना आपको, nothing hi fi needs to be done, you just need to stay away from this distraction. Sir इसको कब उठाएं? जब शाम वाला ब्रेक है ना तब मैं इसको उठा लेता था, जब शाम वाला ब्रेक है तब मैं इसको उठा लेता था, but I was away from social media, मैंने Instagram वगैरह कुछ इंस्टॉल नहीं कर रखा था, ठीक है। इवन जब मैं यूट्यूब पे था, यूट्यूब पे भी मतलब I use to follow one और टू टीचर्स जो एकदम मुझे लगता था कि अरे हाँ ये मुझे अच्छा गाइड कर रहे हैं एंड uh, मैं इनसे रिलेट कर पा रहा हूँ, तो मैं उनको फॉलो करता था और मुझे उनसे इंस्पिरेशन मिलती थी कि हाँ मुझे पॉजिटिवली अपनी स्टडीज़ के लिए आगे बढ़ना है, बिकॉज जब एक बार स्टडीज़ हो जाएंगी तो फिर तो टाइम ही टाइम है पार्टीज़ करने के लिए, मज़े करने के लिए, एंड फिर तब मज़ा भी आता है जब आप कुछ अचीव कर लेते हो और उसके बाद जब पार्टी करते हो तो मज़ा ही आता है। तो that is the thought process I was going forward and luckily it worked for me. तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, कुछ रॉकेट साइंस नहीं है, बस आपने एक ही चीज़ इस वीडियो से सीखनी है सर, क्या? Keep a water bottle on your table, हमेशा अपने आप को हाइड्रेटेड रखो। जब भी आपको लगता है थोड़ा सा है, आप हैवी फील कर रहे हो या you are feeling that warmth in your body because summers का टाइम है, keep a water bottle, have as many fruits as possible. जितना आप हेल्दी रहोगे उतना, जितना आप फिट रहोगे, जितना हेल्दी और फिट रहोगे उतनी आपके अंदर एनर्जी रहेगी and clocking twelve to fourteen hours a day will not be a big issue for you. And yes, पढ़ाई के साथ दोस्ती कर लो, बिकॉज जितनी आपकी गहरी दोस्ती होगी उतने आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। सो, वही कहूंगा जो हमेशा कहता हूं, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना and yes, stay subscribe to the channel for more such videos. All the best, लगे रहो।